आगामी विधानसभा चुनाव में हाथी से हाथ मिलाने का सपना देख रही congress को मायावती ने तगड़ा झटका दिया है। छत्तीसगढ़ में congress के साथ से इनकार करने के बाद अब मध्यप्रदेश और राजस्थान में भी मायावती ने अकेले चुनाव लड़ने का ऐलान किया है। साथ ही इस फैसले के लिए congress को जिम्मेदार ठहराया है। बसपा सुप्रीमो ने कहा कि दिग्विजय सिंह बीजेपी के एजेंट हैं, इसलिए वो congress से हाथ नहीं मिलाएंगी। आगामी लोकसभा चुनाव से पहले congress तमाम विपक्षी दलों को साथ लेकर महागठबंधन बनाने की कवायद में जुटी है। इसी कोशिश में मायावती भी उसके साथ नजर आ रही थी। कर्नाटक में भी कुमार स्वामी के शपथ ग्रहण समारोह में सोनिया गांधी से हाथ मिलाकर मायावती ने संकेत दिया था कि हाथी हाथ का साथ देगा। लोकसभा चुनाव से पहले होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर भी दोनों दल एक साथ आने को राजी हो गए थे, लेकिन जैसे जैसे चुनाव करीब आ रहा है, बसपा सुप्रीमो के सुर बदल रहे हैं। छत्तीसगढ़, मध्यप्रदेश, राजस्थान कहीं पर भी मायावती congress का हाथ थामने को तैयार नहीं। मायावती ने जहां छत्तीसगढ़ में अजीत जोगी का साथ दिया, तो वहीं मध्यप्रदेश और राजस्थान में अकेले दम पर चुनाव लड़ने का ऐलान किया है। मायावती ने कहा कि दिग्विजय सिंह और कुछ अन्य नेता congress बी एस पी गठबंधन नहीं होने देना चाहते। ये लोग बीजेपी के एजेंट की तरह काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि आज कुछ नेता कह रहे हैं कि सी बी आई और ई डी की धमकी के चलते बी एस पी congress से गठबंधन नहीं कर रही, लेकिन असलियत ये है कि congress इस गठबंधन के जरिए बी एस पी को खत्म करना चाहती है। दरअसल congress के वरिष्ठ नेता दिग्विजय सिंह ने एक इंटरव्यू में कहा था कि मायावती पर सी बी आई और ई डी का दबाव है, जिसकी वजह से वह congress के साथ नहीं आ रही। इसी पर जवाब देते हुए उन्होंने दिग्विजय को बीजेपी का एजेंट करार दिया। साथ ही कहा कि मध्यप्रदेश और राजस्थान में उनकी पार्टी congress से तालमेल किसी भी हालत पर नहीं करेगी। आपको बता दें कि मध्यप्रदेश में दो सौ तीस में से बसपा के पास चार सीटें हैं, तो वहीं राजस्थान में दो सौ में से दो सीटें हैं। हालांकि दोनों राज्यों में बसपा का खासा प्रभाव नहीं है, लेकिन आगामी लोकसभा चुनाव को देखते हुए मायावती का साथ विधानसभा में बेहद जरूरी था। लेकिन अब इस फैसले से महागठबंधन पर भी खतरा मंडराता नजर आ रहा है। DB Live की रिपोर्ट।
हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर टाइप करें DB Live, सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें। देखते रहिए DB Live, क्योंकि यहां हैं खबरें लगातार।